नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel kalamstudy में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं RAS Pre 2018 के पेपर के बारे में डिस्कस करेंगे। हाल ही में दोस्तों RAS Mains का एग्जाम हुआ है, 25 एवं 26 जून 2019 को एग्जाम हुआ है। तो उस पेपर में जो भी प्रश्न आए थे उन सभी के हमने वीडियो बनाकर हमारे चैनल पर डाल दिए हैं। यदि आपने अभी तक RAS Mains के जो प्रश्न है वो नहीं देखे हैं तो उसका लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ पर जाकर हमारे RAS Main के जो क्वेश्चन है वो देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों बच्चों ने रिक्वेस्ट की थी कि सर RAS Pre का जो पेपर है उसकी भी आंसर की सहित आप लेकर आइए। तो RAS Pre exam का 2018 का जो एग्जाम हुआ था उसके आंसर के साथ में हम पेपर लेकर आ रहे हैं। तो इसमें दोस्तों पेपर ऑफिशियल पेपर है और उसके ऑफिशियल जो आंसर की है वो भी हम एक साथ डिस्कस करेंगे। तो आप वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें, तो नीचे हम कमेंट करते रहें साथ साथ में कि पहला प्रश्न है उसका आंसर क्या होगा। वैसे तो मैं आंसर बता रहा हूँ, लेकिन सभी क्वेश्चनों के आंसर आपको साथ साथ में कमेंट करते रहना है, जिससे आपका रिवीजन होता जाएगा, आपका बहुत अच्छे से आपकी तैयारी हो जाएगी। दोस्तों इसमें 150 क्वेश्चन आए थे और 32 पेज का ये पेपर था, ये 3 घंटे का इसमें समय दिया गया था। तो हम धीरे धीरे इसको डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों। इससे पहले निवेदन है कि आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो पहले आप हमारे वीडियो को लाइक जरूर कर दें, सभी दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुपों में इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कर दें, जिससे सभी तक ये आरएस का पेपर पहुँच पाए। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का सामना हुआ है उस घंटे के निशान को जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो की सूचनाएं या आरएस एग्जाम के बारे में जैसे ही कोई सूचना आती है उसकी सूचना तुरंत हमें वीडियो बनाकर आपके लिए उपलब्ध करवाते रहेंगे। तो हम आरएस इस पेपर के बाद में 2016 का जो पेपर है वह भी हम डिस्कस करेंगे, तो हमसे जुड़े रहें। तो पहला क्वेश्चन जो है आया था वह है दोस्तों, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है। तो दो कथन दिए गए थे, इनमें से कौन सा कथन सत्य है। नीचे चार ऑप्शन दिए गए थे। तो कथन देखते हैं कि कांग्रेस के नागपुर सत्र यानी 1920 में हुआ था, उसके पश्चात प्रांतीय कांग्रेस समितियों का गठन भाषाई आधार पर किया गया था। बी है 1948 में कांग्रेस ने भाषाई आधार पर प्रांतों के गठन की मांग को अस्वीकार कर दिया था। तो इसमें दोस्तों निम्नलिखित कूट में से सही उत्तर चुनिए। तो सही उत्तर केवल ए होगा, केवल बी होगा, ना तो ए और ना ही बी, ए एवं बी दोनों। आपके पास 3 सेकंड का समय है, आंसर दे सकते हैं आप। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जो होगा वह होगा ए और बी दोनों। तो ए और बी दोनों इसका राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस स्थल से शासक मिनेंडर के 16 सिक्के प्राप्त हुए हैं? तो किस स्थल से प्राप्त हुए हैं? बेराट से हुए हैं, नगरी से हुए हैं, रेड से हुए हैं या नगर से हुए हैं? जल्दी बताइए।
तो इसका राइट आंसर दोस्तों होगा बेराट। तो बेराट से शासक जो मिनेंडर है उसके 16 सिक्के प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शासक गुर्जर प्रतिहार राजवंश से संबंधित नहीं है? तो कौन सा नहीं है? नागभट सेकंड, महेंद्रपाल फर्स्ट, देवपाल एवं भरत भट्ट फर्स्ट। जल्दी बताइए आंसर। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह होगा चार नंबर। तो भरत भट्ट इसका फर्स्ट इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के पूर्व मध्यकालीन राज्यों में नैमित्तिक पदनाम का प्रयोग किया जाता था, किसके लिए किया जाता था? राजकीय कवि के लिए, लोक स्वास्थ्य विभाग के प्रमुखों के लिए, राजकीय ज्योतिषी के लिए या मुख्य न्यायिक अधिकारी के लिए? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों राजकीय ज्योतिषी के लिए नैमित्तिक का प्रयोग किया जाता था। तो ये RAS 2018 का परी का पेपर है, आपने दिया तो आपको पता होगा। यदि आप तैयारी कर रहे हैं तो इसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में करते रहना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रांतिकारी जिसे महंत प्यारेलाल हत्याकांड में सजा मिली थी वह कौन थे? तो जोरावर सिंह थे, श्यामकृष्ण वर्मा थे, केसरी सिंह बारहठ थे, विजय सिंह पथिक थे। क्या होगा इसका राइट आंसर? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों केसरी सिंह बारहठ। तो केसरी सिंह बारहठ को प्यारेलाल हत्याकांड में सजा मिली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने राजपुताना की देशी रियासतों के साथ 1817-18 की अधीनस्थ संधि की बातचीत की थी? तो किसने की थी? ऑप्शन है David Ochterlony, Charles Metcalfe, Arthur Wellesley, John George. तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? तो इसका राइट आंसर होगा चार्ल्स मेटकॉफ। चार्ल्स मेटकॉफ इसका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों आप रफ कॉपी में भी इसको आंसर कर सकते हैं, तो बाद में हमें बताइए कि आपके कितने क्वेश्चनों में से कितने क्वेश्चन सही हुए, आपको नीचे कमेंट करके हम बता सकते हैं, साथ साथ आंसर भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट है, देशी रियासत जो 25 मार्च 1948 को गठित संयुक्त राजस्थान का हिस्सा नहीं थी, वह देशी रियासत कौन सी थी? बूंदी थी, प्रतापगढ़ थी, उदयपुर थी या शाहपुरा थी? क्या होगा राइट आंसर? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उदयपुर। तो इससे उदयपुर सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है, त्याग भूमि के संपादक कौन थे? हरिबाबू उपाध्याय, जयनारायण व्यास, देवी दत्त त्रिपाठी एवं ऋषिदत्त मेहता। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो यह होगा दोस्तों हरिबाबू उपाध्याय। तो त्याग भूमि के संपादक कौन थे? हरिबाबू उपाध्याय थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुमेलित कीजिए। तो सुमेलित कीजिए, इस क्वेश्चन को ध्यान से देखना। यहाँ पर दे रखा है कामेश्वर महादेव का मंदिर अलवर, शीतलेश्वर का जोधपुर, पीपला माता का झालवाड़ा और नीलकंठ का पाली। तो ये नीचे आपको सही कूट दिए गए हैं, तो कूट को आराम से इसको वीडियो को प्यूज करके पढ़ लीजिए, तो इसका आंसर दीजिए।
तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? तो इसका राइट आंसर होगा ये दो नंबर, यानी डी सी बी ए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा। जैसे कामेश्वर महादेव का मंदिर कहाँ हो गया? पाली में हो गया। शीतल जो शीतलेश्वर है उसका मंदिर कहाँ हो गया? शीतलेश्वर का मंदिर झालावाड़ में हो गया। तो दूसरा पीपला माता है, पीपला माता का मंदिर क्या कहाँ हो गया? जोधपुर में हो गया। तो नीलकंठ का मंदिर कहाँ हो गया? अलवर में हो गया। तो ये इसका सही सुमेलित आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्तौड़गढ़ किले के निम्नलिखित मंदिरों में से कौन सा एक जैन मंदिर है? तो चित्तौड़गढ़ किले में मंदिर है, इनमें से कौन सा जैन मंदिर है? कुंभश्याम मंदिर, सातवीस देवरी मंदिर, समिदेश्वर मंदिर या तुलजा भवानी मंदिर। इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों सातवीस देवरी मंदिर। तो सातवीस देवरी इसका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा चित्रकार अलवर शैली की चित्रकला से संबंधित नहीं है? तो कौन सा चित्रकार नहीं है? जमुनादास, बक्साराम, नानकराम या नंदराम? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों नानकराम। तो नानकराम है ये अलवर शैली की चित्रकला से संबंधित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो सुमेलित कौन सा नहीं है वो बताना है। पेपर को आप ध्यान से एग्जाम दे रहे हो तो ध्यान से पढ़ना चाहिए, जिससे आपका कोई क्वेश्चन मिस अंडरस्टैंडिंग ना हो तो आपका गलत क्वेश्चन ना हो। तो ये रचना है बोल बारमाली, ये यादवेंद्र शर्मा की है। पागी चंद्र प्रकाश देवल की है, कोडमदे मेघराज मुकुल की है, पग फेरो मणि मधुकर की है। तो इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों एक नंबर, यानी बोल भारमाली है, ये यादवेंद्र शर्मा की नहीं है, बाकी नीचे वाले तीनों सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौरी देवी जिस गायन शैली से संबंधित थी, कौन सी गायन शैली से थी? लंगा से, मांड से, तालबंदी से या ठुमरी से? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो ए इसका राइट आंसर होगा, एक नंबर इसका सही होगा। तो लंगा इसका सही आंसर ही हो गया। तेरह क्वेश्चन हमने कर लिए, ये चौदहवां क्वेश्चन देखते हैं। नारी संत दयाबाई शिष्या थी, तो नारी संत दयाबाई ये किसकी शिष्या थी? संत चरणदास की, संत निम्बकाचार्य की, संत रैदास की या संत रामचरण की, किसकी थी? तो नारी संत दयाबाई है ये किसकी शिष्या थी? ये संत चरणदास की शिष्या थी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? संत चरणदास की। दोस्तों हर क्वेश्चन के बाद में आपको मैं तीन सेकंड आंसर देने के लिए दे रहा हूँ। तीन सेकंड में आप इसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, जिससे आपका रिवीजन हो जाएगा, था ज़्यादा से ज़्यादा आपको याद होने में आसानी रहेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गरासिया जनजाति से संबंधित नृत्य शैली है, तो कौन सी है? गौरी है, लूर है, बम है या तेरहताली है? तो गरासिया जनजाति से संबंधित नृत्य शैली कौन सी है, जल्दी बताइए।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लूर। तो गरासिया जनजाति से संबंधित नृत्य शैली कौन सी होगी? लूर होगी। नेक्स्ट है दोस्तों, विजय दान देथा के बारे में अधोलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ये दो कथन लिखे हैं, इन पर विचार करना है। पहला कथन है, विजयदान देथा राजस्थान के प्रसिद्ध लेखक थे जिनकी कहानी चरणदास चोर नामक नाटक के रूप में रूपांतरित की गई। दूसरा कथन है, विजयदान देथा रूपायन संस्थान के सह संस्थापक थे। नीचे कूट दिए गए हैं, केवल ए सत्य है, केवल बी सत्य है, न तो ए और ना ही बी सत्य है, दोनों ही सत्य हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों चार नंबर, यानी दोनों ए और बी दोनों सत्य हैं, तो दोनों कथन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मिलान करना है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड में सुमेलित करना है। तो यह दोस्तों पर्वत शिखर दिए गए सूची फर्स्ट में, नीचे दिए दूसरा सूची में दिया गया है स्थित देश, ये कहाँ पर स्थित हैं, तो इनका सही मिलान करना है। तो पहला है अल्बरूस, अल्बरूस न्यूजीलैंड में बताया गया है। किलीमंजारो संयुक्त राज्य अमेरिका में, तब माउंट कुक तंजानिया में, मैकिनले या रूस में है। तो ये गलत मिलान किया गया, आप सही इसका मिलान कीजिए। नीचे कूट दिया गया, इस कूट का आंसर आप जल्दी दें। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा तीन नंबर, यानी अल्बरूस कहाँ पर है? अल्बरूस है दोस्तों रूस में। किलीमंजारो कहाँ पर है? तो किलीमंजारो है दोस्तों तंजानिया में। इसके बाद में है माउंट कुक, तो माउंट कुक कहाँ है? तो माउंट कुक है न्यूजीलैंड में। और मैकिनले कहाँ पर है? तो ये संयुक्त राज्य अमेरिका में मैकिनले है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जैव विविधता मापने के गणितीय सूचकांकों में से कौन सा एक स्थानीय स्तर पर किसी समुदाय आवासीय क्षेत्र में मध्य प्रजाति विविधता को दर्शाता है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन है अल्फा सूचकांक, बीटा सूचकांक, गामा सूचकांक या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? जल्दी से कमेंट करिए। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों अल्फा सूचकांक। तो अल्फा सूचकांक इसका सही उत्तर हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सा सुमेलित नहीं है? तो ये सुमेलित करने वाला क्वेश्चन आ गया, कौन सा सुमेलित नहीं है? तो औद्योगिक प्रदेश दिया गया है एक साइड में, एक साइड में देश दिया गया है। तो रूर है ये जर्मनी में बताया गया है, दक्षिणी न्यू इंग्लैंड है ये यूनाइटेड किंगडम में बताया गया है, पो घाटी इटली में और कांटो मैदान है ये जापान में बताया गया है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, यानी सुमेलित कौन सा नहीं है? तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों दो नंबर, यानी दक्षिणी न्यू इंग्लैंड है ये सुमेलित नहीं है, बाकी तीनों सही है। रूर जर्मनी में पड़ता है, पो घाटी इटली में है, कांटो मैदान जापान में है, लेकिन दक्षिणी न्यू इंग्लैंड है ये यूनाइटेड किंगडम में नहीं है। तो इसका दो नंबर इसका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए। तो सुमेलित करना है, सूची फर्स्ट में नहर दी है, सूची सेकंड दिया गया जोड़ती हैं, किन किन को जोड़ती हैं? तो कील नहर है, इसके आगे दिया गया है भूमध्य सागर व लाल सागर को। सू है, सू के आगे दिया गया है एल्बम ज्वारनदबुग व बाल्टिक सागर को। पनामा नहर है ये अटलांटिक महासागर एवं प्रशांत महासागर को। स्वेज नहर है ये सुपीरियर झील व ह्यूरान झील को। तो इसका सुमेलन कीजिए, इसका राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए। तो इसका राइट आंसर जो होगा वह होगा दोस्तों एक नंबर, यानी जो कील नहर है वह एल्ब ज्वार नदमुख व बाल्टिक सागर को जोड़ती है। सू नहर है यह दोस्तों सुपीरियर जो झील है वह ह्यूरान झील है, इसको जोड़ने का कार्य करती है। तब पनामा नहर है यह किसको जोड़ती है दोस्तों? तो पनामा नहर जोड़ती है अंटार्कटिक महासागर एवं प्रशांत महासागर को। तब बची स्वेज नहर, तो स्वेज नहर किसको जोड़ती है? यह भूमध्य सागर व लाल सागर को जोड़ने का कार्य करती है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये एक नंबर इसका सही उत्तर हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी पर्वतीय चोटी पूर्वी घाट में अवस्थित नहीं है? तो कौन सी पर्वतीय चोटी पूर्वी घाट में अवस्थित नहीं है? फर्स्ट है गलीकोंडा, सलहेर, सिंकरामगट्टा और मादुगुला कोंडा। तो इसमें से राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों सलहेर। तो सलहेर इसका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा सुमेलित नहीं है? तो इसमें सुमेलित नहीं है उसको बताना है। कृषि का नाम पोंडू कृषि कहाँ पर की जाती है? उड़ीसा में। मासा कृषि हिमाचल प्रदेश में। पूनम कृषि का नाम केरल में। झूम असम में। तो इन चारों में से जो भी सही होगा सुमेलित नहीं है उसका आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर दोस्तों होगा मासा हिमाचल प्रदेश में। ये इसका गलत है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? दो नंबर इसका राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड में सुमेलित करना है। वही सुमेलित करने वाले क्वेश्चन आर एस में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो इससे आपको तीन चार क्वेश्चन एक साथ क्लियर हो जाएंगे। तो सूची फर्स्ट है भारत में संरक्षित क्षेत्र, सूची सेकंड है संख्या वर्ष 2018 में। तो सामुदायिक रिजर्व है इसके आगे 103 दिया गया है, कंजर्वेशन रिजर्व के आगे छियालीस दिया गया है, राष्ट्रीय पार्क के आगे पाँच सौ चौवालीस और वन्य जीव अभ्यारण्य के आगे छिहत्तर दिया गया है। तो इसको सम्मिलित जल्दी से कर दीजिए, कमेंट करके बताइए। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा एक नंबर, यानी सामुदायिक रिजर्व है उनकी संख्या कितनी है? सामुदायिक रिजर्व की संख्या छियालीस है, कंजर्वेशन रिजर्व की संख्या छिहत्तर है और जो राष्ट्रीय पार्क हैं उनकी संख्या दोस्तों 103 है भारत में, और वन्य जीव अभ्यारण्य है उनकी संख्या पाँच सौ चौवालीस है। तो इस प्रकार ये सम्मिलित हो गए, इसका एक नंबर इसका राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड यानी बी ई एल इसरो के सहयोग से क्या बनाता है? बनाता है कृषि प्रौद्योगिकी, जी ए एस, सौर सेल, परमाणु तकनीकी या सीडेक। क्या होगा इसका राइट आंसर?
इसका राइट आंसर होगा दोस्तों जी ए एस सौर सेल। तो दो नंबर इसका सही उत्तर हो गया। अगला प्रश्न है, सूची फर्स्ट व सूची सेकंड को सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कोड से उत्तर का चयन कीजिए। सुमेलित करने वाले हैं, जालोर के आगे कौन सा पर्वत दिया गया है? बरवाड़ा पर्वत, जयपुर में जारोला, अलवर में रघुनाथगढ़ और सीकर में भानगढ़। इसको सुमेलित करना है, जल्दी से सुमेलित कीजिए। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये एक नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। यानी जालोर में कौन सा पर्वत है? तो जालोर में दोस्तों जारोला पर्वत है। जयपुर में कौन सा पर्वत है? जयपुर में बरवाड़ा पर्वत है। था जो अलवर में कौन सा है? भानगढ़, और सीकर में रघुनाथगढ़ पर्वत ही पाया जाता है। तो इस प्रकार ये चारों इसके सही हो गए, तो इसका ए इसका राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ियां राजस्थान में विंध्यन पर्वत श्रेणियों का विस्तार है? तो कौन सी पहाड़ियां हैं? मुकुंदरा की पहाड़ियां, दौरा पर्वत, अलवर पर्वत या गिरवा पर्वत। इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका सही उत्तर होगा मुकुंदरा पहाड़ियां। तो मुकुंदरा पहाड़ा इसका राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। फिर वही सुमेलित करने वाला प्रश्न आ गया। सुमेलित करने में दिया गया है दोस्तों, क्या पूछा गया है? ये पूछा गया मुख्य सिंचाई परियोजना तथा सिंचाई सुविधाओं से लाभान्वित जिले, यानी कौन सी सिंचाई परियोजना से कौन से जिलों में पानी जा रहा है, उनसे फायदा हो रहा है। तो सिद्धमुख परियोजना है, इसके आगे दिया गया जालोर बाड़मेर। नर्मदा परियोजना के आगे दिया गया जालोर पाली जोधपुर। जवाई परियोजना के आगे दिया गया है उदयपुर प्रतापगढ़, और जाखम परियोजना के आगे दिया गया है हनुमानगढ़ एवं चूरू। तो इन चारों में से सुमेलित करके बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों एक नंबर, यानी जो सिद्धमुख परियोजना है वह कहाँ पर है? इससे हनुमानगढ़ और चूरू जिले लाभान्वित होते हैं। नर्मदा परियोजना है, इससे जालोर व बाड़मेर जिले लाभान्वित होते हैं। जवाई परियोजना से जालोर एवं पाली एवं जोधपुर जिले लाभान्वित होते हैं। और जो अंतिम जो बची जाखम परियोजना, उससे दोस्तों उदयपुर व प्रतापगढ़ जिले लाभान्वित होते हैं। तो इसका राइट आंसर एक नंबर इसका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राजस्थान में मई जून महीनों में उत्पन्न होने वाली धूल भरी आंधियों के लिए उत्तरदायी है। क्या उत्तरदायी है? ए है कुछ स्थानों पर संवहनीय धाराओं की उत्पत्ति, ब है अरावली पहाड़ियों दक्षिण पश्चिम हवाओं के समांतर हैं, स है अति तीव्रगामी पूर्वी हवाओं की उत्पत्ति। क्वेश्चन दोस्तों आपको समझ में, जो क्वेश्चन समझ में नहीं है तो वीडियो को प्यूज करके आप आराम से क्वेश्चन को समझ सकते हैं, फिर उसका आंसर आप दे सकते हैं। तो ऑप्शन दिए गए हैं ए एवं स, दूसरा है ए बी है, और ए एवं ब और केवल ए। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन रिपीट कर रहा हूँ, राजस्थान में मई जून महीनों में उत्पन्न होने वाली धूल भरी आंधियों के लिए उत्तरदायी है। क्या उत्तरदायी है जल्दी बताइए।
तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों केवल ए, यानी कुछ स्थानों पर जो संवहनीय धाराओं की उत्पत्ति होती है उसके कारण मई जून महीनों में धूल भरी आंधियां चलती हैं। ये राजस्थान के बारे में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है या निम्न में से कौन सा कथन सत्य है तथा कौन सा असत्य है? तो पहला है संगमरमर जो मरमर है, संगमरमर विकास एवं संरक्षण नियमावली 2002 में, राजस्थान खनिज नीति 2015, जिला खनिज फाउंडेशन ट्रस्ट नियमावली 2016, राजस्थान अप्रधान खनिज रियायत नियमावली संशोधित मई 2016 तक। तो ऑप्शन नीचे आपको दिए गए, कूट दिए गए, केवल ए ब द, केवल ए ब the, S the, A ब द और ए एवं द या ये सभी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा ये सभी। तो चार नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये चारों बातें सही हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन से खनिजों को राजस्थान लगभग अकेला उत्पादक राज्य है? तो कौन सा खनिज है इसमें लगभग उत्पादन उसका 90% से ऊपर उत्पादन राजस्थान में होता है? तो वह है दोस्तों ए है सीसा एवं जस्ता अयस्क, ताम्र अयस्क, वोलेस्टोनाइट अयस्क और सेलेनाइट। तो इन चारों में से ऑप्शन दिए गए नीचे ए एवं स, ए ब द, ए ब स एवं ए स द. तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों चार नंबर ए स द, यानी राजस्थान में सीसा, जस्ता एवं अयस्क, वोलेनोसाइ वोलेस्टोनाइट एवं सेलेनाइट, इनका उत्पादन 90% से अधिक राजस्थान में होता है। ताम्र अयस्क है इसमें, ये गलत है। ये तीनों इसका सही उत्तर हो गए। दोस्तों इस वीडियो में हमें 50% डिस्कस करेंगे, यह पहला पार्ट है। इसके बाद में सेकंड पार्ट और जो थर्ड पार्ट है उसका वीडियो बनाते ही उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या उसका नोटिफिकेशन आपके पास आ जाएगा यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है। टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन है, तो 50 क्वेश्चन इस वीडियो में करेंगे, 50 अगले पार्ट में, उससे 50 अगले पार्ट में, उसके बाद 2016 का जो प्री का पेपर है वो आपके लिए लेकर आएंगे। तो RAS Mains का जो 2016 में पेपर हुआ था वह भी हम आपके लिए लेकर आएंगे। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, वर्ष 2017-18 यानी दिसंबर 2017 तक में राजस्थान के कौन से क्षेत्र में सर्वाधिक कच्चे तेल का उत्पादन प्राप्त हुआ है? तो कौन से क्षेत्र में हुआ है? बीकानेर नागौर बेसिन में, जैसलमेर बेसिन में, बाड़मेर सांचौर बेसिन में या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा बाड़मेर सांचौर बेसिन, यानी इस क्षेत्र में सर्वाधिक कच्चे तेल का उत्पादन प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार क्रमशः भारत एवं राजस्थान की नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत क्या है? पहले भारत की फिर राजस्थान की नगरीय जनसंख्या है उसका प्रतिशत क्या है? ऑप्शन है चौबीस पॉइंट एट सेवन प्रतिशत एवं इकतीस पॉइंट एक पाँच प्रतिशत, अगला है चौंतीस पॉइंट एक पाँच प्रतिशत एवं चौबीस पॉइंट आठ सात प्रतिशत, इक्कीस पॉइंट आठ सात प्रतिशत एवं चौंतीस पॉइंट एक पाँच प्रतिशत, इकतीस पॉइंट एक पाँच प्रतिशत एवं चौबीस पॉइंट आठ सात प्रतिशत। तो इन चारों में से राइट क्या होगा? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो चार नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। यानी 2011 की जनगणना के अनुसार जो भारत की नगरीय जनसंख्या है वह है इकतीस पॉइंट एक पाँच और राजस्थान की कितनी है? चौबीस पॉइंट आठ सात प्रतिशत है। तो ये इसका राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से राजस्थान में कौन कौन से महत्वपूर्ण खनिज आधारित उद्योग हैं? तो खनिज आधारित उद्योग हैं उनके बारे में बताना है। ए है जस्ता गलन उद्योग, सीमेंट उद्योग, इलेक्ट्रॉनिक उद्योग व संगमरमर उद्योग। नीचे ऑप्शन आपको दिए गए हैं, वीडियो को प्यूज करके देख लीजिए। तो इसका आंसर आपको जल्दी देना है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा तीन नंबर, यानी ए, ब एवं द, यानी जस्ता गलन उद्योग, सीमेंट उद्योग एवं संगमरमर उद्योग, ये तीनों को राजस्थान में क्या है? महत्वपूर्ण खनिज आधारित उद्योग हैं, इलेक्ट्रॉनिक उद्योग ये नहीं है। तो इन तीन आपका राइट आंसर हो गया। अगला प्रश्न देखते हैं, 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान के किन जिलों में अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या का प्रतिशत उनकी कुल जनसंख्या से न्यूनतम है? तो किसका है? सीकर एवं धौलपुर में, झुंझुनू एवं चूरू में, बीकानेर और नागौर में, गंगानगर एवं हनुमानगढ़ में। तो किस जिलों में है, किन जिलों में है, जल्दी बताइए। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ये होगा दोस्तों बीकानेर एवं नागौर में। तो बीकानेर और नागौर इसका सही उत्तर हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पचपदरा बाड़मेर में प्रस्तावित ऑयल रिफाइनरी किसका संयुक्त उपक्रम है? किसका है? ONGCL एवं भारत सरकार का, ऑयल एवं राजस्थान सरकार का, HPCL एवं भारत सरकार का, HPCL एवं राजस्थान सरकार का। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा HPCL एवं राजस्थान सरकार का यह संयुक्त उपक्रम है। तो चार नंबर इसका सही उत्तर हो गया। पैंतीस क्वेश्चन हमने कर लिए। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा सुमेलित नहीं है? तो इसके बारे में देखते हैं। भीलवाड़ा में शुभंकर मोर है, चूरू का शुभंकर कृष्ण मृग है, सवाईमाधोपुर का शेर है एवं जैसलमेर का गोडावण है। इनमें से एक गलत है, तो कौन सा गलत है जल्दी से बताइए। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो सवाई माधोपुर का शेर नहीं है, बाकी तीनों सही हैं। तो इसका राइट आंसर है तीन नंबर इसका सही उत्तर हो गया। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय विधानसभा का निम्नांकित में से कौन सा निर्वाचन भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के तहत हुआ है? तो केंद्रीय जो विधानसभा है उसका किसके तहत हुआ है? उन्नीस सौ छब्बीस, उन्नीस सौ सैंतीस, उन्नीस सौ पैंतालीस। सही उत्तर का चयन कीजिए। तो एक कूट दिए गए हैं, बताइए जल्दी से।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ए एवं सी। तो तीन नंबर इसका सही उत्तर हो गया। तो 1926 एवं 1945 के तहत हुआ है। नेक्स्ट है Gandhian constitution for free India, यह पुस्तक किसने लिखी है? इसके लेखक कौन है? अरुणा आसफ अली, अच्युत पटवर्धन, श्रीमन नारायण अग्रवाल, हुमायूं कबीर। क्या होगा? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? श्रीमन नारायण अग्रवाल। श्रीमन नारायण अग्रवाल इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान सभा के संबंध में निम्नांकित में से कौन से कथन सही हैं? तो कौन सा कथन सही है? यह वयस्क मताधिकार पर आधारित थी, यह प्रत्यक्ष निर्वाचन का परिणाम थी, यह बहुदलीय संरचना नहीं थी, यह कई समितियों के माध्यम से कार्यरत थी। तो ऑप्शन है ए एवं डी, ए एवं बी, बी और सी, ए बी सी डी चारों। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो ये उनचालीस नंबर का प्रश्न है, इसका उत्तर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ए एवं डी। तो एक नंबर इसका सही उत्तर हो गया, यानी यह वयस्क मताधिकार पर आधारित नहीं थी एवं यह कई समितियों के माध्यम से कार्यरत थी। ये दो इसके राइट आंसर हो गए। तो ए इसके हिसाब से कूट ए इसका सही उत्तर हो गया। अगला क्वेश्चन है, भारत के उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश की आयु ऐसे प्राधिकारी द्वारा और ऐसी रीति से अवधारित की जाएगी जिसका संसद विधि द्वारा उपबंध करे। अंतर्स्थापित किया गया है, किसमें किया गया है? पंद्रहवें संविधान संशोधन में, सोलहवें में, सत्रहवें, अठारहवें, चारों संविधान संशोधन दिए गए, इनमें से किसमें किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों पंद्रहवें संविधान संशोधन में। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? एक नंबर इसका राइट आंसर हो गया। अगले पेज पे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, मूल अधिकारों से संबंधित निम्नांकित निर्णयों का सही कालानुक्रम चुनिए। तो सही कालानुक्रम आपको चुनना है। पहला है गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य, केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य, मिनर्वा मिल्स बनाम भारत संघ, ए के गोपालन बनाम मद्रास राज्य। तो इसका सही उत्तर आपको देना है। ऑप्शन आपके सामने है, वीडियो को प्यूज करके आराम से उत्तर दीजिए। तो इसका उत्तर क्या होगा दोस्तों? तो तीन नंबर इसका उत्तर होगा, यानी डी ए बी सी, यानी पहले एक के गोपालन बनाम मद्रास राज्य, फिर गोलकनाथ और फिर केशवानंद भारती, फिर मिनर्वा मिल्स बनाम भारतीय संघ। तो तीन नंबर इसका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन स्वर्ण सिंह समिति उन्नीस सौ छिहत्तर के सदस्य रहे हैं? तो कौन कौन रहे हैं? A R Antulay, S S Ray, Haridev Joshi, C M Stephen. तो कूट हैं दोस्तों ए बी सी डी चारों, ए बी सी तीन, A B M D, B C M D. तो कौन सा इसका राइट आंसर होगा?
तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ए, बी एवं डी। तो हरिदेव जोशी नहीं रहे हैं, बाकी तीनों रहे हैं, तो ए, बी एवं डी इसका सही उत्तर हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत के संविधान के अनुच्छेद 240 के अंतर्गत कुछ संघ राज्य क्षेत्रों के लिए विनियम बनाने की राष्ट्रीय राष्ट्रपति की शक्ति के संदर्भ में निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? पहला ऑप्शन है 240 वन क अंडमान निकोबार द्वीप, दूसरा है 240 ख लक्षद्वीप, 240 वन ग पुडुचेरी, फिर ग दमन एवं दीव। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों तीन नंबर, 240 वन ग पुडुचेरी इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नांकित में से कौन सी तारीख को भारत के राष्ट्रपति ने अपनी शक्तियों का प्रयोग करते हुए उद्घोषणा द्वारा यह घोषणा की कि गंभीर आपात विद्यमान है जिसके कारण आंतरिक अशांति से भारत की सुरक्षा को गंभीर खतरा है? तो यह कब किया गया, जल्दी बताइए। यह डेट दोस्तों हाल ही में गई है उस दिन आरएस के एग्जाम की। तो यह बात दोस्तों 25 जून उन्नीस सौ पिचहत्तर को किसने घोषणा की है? जो इंदिरा गांधी के समय राष्ट्रपति थे उन्होंने इसकी घोषणा की थी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पच्चीस जून दो हज़ार सॉरी पच्चीस जून उन्नीस सौ पिचहत्तर इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद सत्यासी के अंतर्गत भारत का राष्ट्रपति अभिभाषण देता है संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक में, संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन में, संसद के दोनों सदनों के संयुक्त सत्र में, एक साथ समवेत संसद के दोनों सदनों में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों एक साथ समवेत संसद के दोनों सदनों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा के प्रक्रिया और कार्य संचालन नियम के अंतर्गत नियम तीन सौ सतहत्तर के अधीन लोकसभा के सदस्यों द्वारा एक दिन में अधिकतम कितने मामले उठाए जा सकते हैं? उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस। तो कितने मामले उठाए जा सकते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बीस मामले उठाए जा सकते हैं। तो बी इसका दो नंबर इसका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन सी भारतीय संसद की वित्तीय समितियां हैं? कौन सी हैं? प्राकलन समिति, लोक लेखा समिति, लोक उपक्रम समिति, संसद सदस्यों का वेतन एवं भत्तों से संबंधित संयुक्त समिति। कोड दिए गए हैं दोस्तों A C D, A B D, A B C और बी सी डी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ए बी एवं सी। तो प्राकलन समिति, लोक लेखा समिति, लोक उपक्रम समिति, ये तीनों इसके सही उत्तर हो गए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को उसके पद से हटाए जाने की प्रक्रिया निम्नांकित में से किसके समान है? लोकसभा अध्यक्ष के समान है, भारत के महान्यायवादी के समान है, उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश के समान है, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष के समान है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा?
तो इसका सही उत्तर दोस्तों होगा उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश के समान है। नेक्स्ट है, केंद्रीय सतर्कता आयोग की स्थापना किसकी अनुशंसा पर की गई है? गौरवाला प्रतिवेदन, कृपलानी समिति, संथानम समिति, भारतीय प्रशासनिक सुधार आयोग। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर भी दोस्तों तीन नंबर होगा, यानी सनातनम समिति की अनुशंसा पर की गई है। तो तीन नंबर इसका राइट आंसर हो गया। अब देखते हैं दोस्तों फर्स्ट पार्ट का अंतिम क्वेश्चन, पचास नंबर का क्वेश्चन है। यह है जनहित याचिका की अवधारणा की शुरुआत किस देश में हुई? कनाडा में, संयुक्त राज्य अमेरिका में, यूनाइटेड किंगडम में या ऑस्ट्रेलिया में? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका सही उत्तर होगा संयुक्त राज्य अमेरिका में, यानी जनहित याचिका की अवधारणा की शुरुआत संयुक्त राज्य अमेरिका में सर्वप्रथम हुई थी। तो ये दोस्तों 50 क्वेश्चन हमने RAS Pre का दो हज़ार अठारह का जो पेपर हुआ था उसके 50 क्वेश्चन है उसके आंसर के लिए। हमारा वीडियो आपको दोस्तों कैसा लगा तो आप हमें नीचे कमेंट करके बता सकते हैं, या इसके अलावा और कोई वीडियो आप चाहते हैं कि हम वो वीडियो बनाएं तो वो भी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। इसके अलावा इसका सेकंड पार्ट और थर्ड पार्ट दोस्तों जल्द ही मैं लेकर आऊँगा, तो वो भी आप जरूर देखें। या आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दें तथा वीडियो को सभी दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, जिससे सभी आरएस की तैयारी बेहतर तरीके से कर सकें। तथा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का सा बना हुआ है उस घंटे के निशान को जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाले सभी जो आरएस संबंधित सूचना हो उस या कोई पेपर हो उसकी सूचना हो, सभी की जानकारी आप तक पहुँच सके। धन्यवाद दोस्तों।